सो हे गाइज, अगर आपने भी सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल में रजिस्ट्रेशन कराया है तो ये वीडियो आप लोग के लिए है। सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल में जितने भी निवेशक हैं उनका कहना है कि 45 दिन से अधिक हो गया, लेकिन उनका पेमेंट अभी तक उनके अकाउंट में नहीं आया है। हालांकि गवर्नमेंट द्वारा भी कहा गया था कि 45 दिन के बाद उनका पेमेंट उनके सभी निवेशक के अकाउंट में कर दिया जाएगा, किंतु ऐसा हुआ नहीं। आप लोग रिसिप्ट पर भी देख सकते हो कि उस पर भी लिखा हुआ है कि 45 दिन के बाद पेमेंट होगा। हालांकि गवर्नमेंट द्वारा कुछ नया अपडेट आया है जो मैं आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊं। जिन लोगों का 45 दिन से अधिक हो गया है और बहुत लोगों का तो दो महीना तीन महीना भी हो गया है, तो मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि जिनका पेमेंट अगस्त सितंबर में नहीं आया है उनका पेमेंट अक्टूबर में आएगा। कब कब आएगा और कैसे आएगा ये सब वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो उसको लिए उसके लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट बार आए हैं तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों, सबसे पहले क्या करना है, अपने मोबाइल में सहारा इंडिया रिफंड पोर्टल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जब आप आवेदन किए थे तो आवेदन की स्थिति यहाँ पे चेक करना है, ठीक है। क्योंकि बहुत लोग आवेदन कर चुके हैं, उनको पता नहीं है कि उनका आवेदन क्या है, आवेदन का स्टेटस क्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको स्टेटस चेक करना है। बहुत लोग ऑनलाइन करने के बाद वो पेमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन उनका स्टेटस में बता रहा है कुछ, उनका बहुत लोगों का रिजेक्ट हो गया है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको चेक करना है कि आपका एप्लीकेशन उसका क्या स्थिति है, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आधार नंबर और यहाँ पे मोबाइल नंबर एंटर करना है और यहाँ पे गेट ओटीपी पर क्लिक करना है। यहाँ पे ओटीपी पर आप पर क्लिक करना है। उसके बाद जैसे ही इस पर आप लोग क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल पर छः अंक का ओटीपी आएगा, ठीक है। ओटीपी आने के बाद आपको कुछ इस तरह का शो होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि अगर आपका यहाँ पे अंडर प्रोसेस बता रहा है, ठीक है, तब तो आपका एप्लीकेशन ठीक है, नहीं उसके बाद अगर लेकिन अगर यही इसी जगह पर अगर आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट बता रहा है तो आपको तो दिक्कत है, आपको यहाँ से फिर जाना होगा, ऑनलाइन करना होगा, ठीक है, या तो सुधार करवाना पड़ेगा अगर रिजेक्ट हो गया हो तो। तो यहाँ पे आपको देखना है सबसे पहले कि अगर आपका अंडर प्रोसेस प्रोसेस बता रहा है तो आपको यहाँ पे देखना है कि आपका एप्लीकेशन का कितना मतलब ऑनलाइन के कितना समय हुआ, ठीक है। पैंतालीस दिन हो गया, अगर पिछले मंथ का है तो आपका तो अक्टूबर में पेमेंट आएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे गवर्नमेंट ने ये नहीं बताया है कि किस डेट को पेमेंट होगा, लेकिन अक्टूबर में होगा। तो आप लोग को यहाँ पे आपको चेक करना है कि अगर पैंतालीस दिन हो गया है तब तो आपको ठीक है, यहाँ पे आपको वेट करना है, ठीक।